नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
PM Modi ने एम्स में लगवाई कोरोना वैक्सीन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को राजधानी दिल्ली के एम्स अस्पताल में कोरोना वायरस वैक्सीन की पहली डोज लगवाई है। बता दें, पीएम मोदी सुबह करीब छह बजे एम्स पहुंचे और वहां कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगवाई। बता दें, देश भर में कोरोना वायरस टीकाकरण का दूसरा चरण सोमवार से शुरू हुआ। इस चरण में 60 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों और किसी भी बीमारी से पीड़ित 45 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी। बता दें, दिल्ली के एम्स अस्पताल में पीएम मोदी ने भारत बायोटेक की कोवैक्सीन की पहली डोज सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट पर लगवाई। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में इस वर्ष सामान्य से ज़्यादा गर्मी पड़ने की संभावना 60 प्रतिशत से भी ज़्यादा है। बता दें, मौसम विभाग के द्वारा सोमवार को इसके लिए अलर्ट जारी किया गया है। फरवरी में बढ़ रहे तापमान को देखते हुए इस वर्ष पिछले एक दशक से ज़्यादा गर्मी पड़ने की भी संभावना जाहिर की गई है। मौसम विभाग दिल्ली से जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि इस वर्ष गर्मियों में उत्तर और पूर्वोत्तर भारत के अलावा देश के पूर्वी और पश्चिमी हिस्से में दिन का तापमान सामान्य से ऊपर रहेगा। वहीं भारत मौसम विज्ञान विभाग ने सोमवार को मार्च से मई तक के लिए पूर्वानुमान जारी करते हुए यह बात कही है। हालांकि दक्षिण और उससे लगे मध्य भारत में सामान्य से कम तापमान रहने की संभावना है। हंगामे के बीच तिहत्तर सौ तेईस करोड़ का अनुपूरक बजट पेश। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र 26 फरवरी 2021 से शुरू हो गया है। बता दें, सोमवार 1 मार्च को बजट सत्र के दूसरे दिन चालू वित्तीय वर्ष 2020-21 का द्वितीय अनुपूरक बजट पेश किया गया। इस दौरान विपक्ष का जोरदार हंगामा भी रहा। इसी हंगामे के बीच सदन में वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने तिहत्तर सौ तेईस करोड़ का अनुपूरक बजट पेश किया। रांची में 110 किलोमीटर प्रति घंटा से दौड़ेगी टावर कार। अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस नए डीजल इलेक्ट्रिक टावर कार का उद्घाटन रांची रेल मंडल प्रबंधक नीरज ने किया। बता दें, हटिया रेलवे स्टेशन पर इस टावर कार का उद्घाटन हुआ है। इस टावर कार की कई खूबियां हैं, जहां यह अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है। वहीं ब्रेक डाउन साइट पर इस टावर कार की मदद से कम समय में पहुंचा जा सकता है। बता दें, 110 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलने वाले नए डीजल इलेक्ट्रिक टावर कार की कई खूबियां हैं। वैक्सीन लेने के बाद डर नहीं। कोरोना वैक्सीन लेने के बाद अब डर नहीं है। बता दें, पहले स्वास्थ्यकर्मी, सफाई कर्मी, सुरक्षा कर्मी और पुलिसकर्मियों को टीका लग चुका है। इससे काफ़ी हौसला मिला है। तीसरे फेज की शुरुआत खुद प्रधानमंत्री ने टीका लगवाकर किया। इससे बेहतर प्रेरणा और कुछ नहीं हो सकती। लोगों ने कहा कि टीका लेने से पहले कोरोना का डर सता रहा था, अब इससे निजात मिल गया है। कोरोना का तीसरा चरण बुजुर्गों व गंभीर बीमारियों से ग्रसित लोगों के लिए है। इस श्रेणी में 60 साल से अधिक और 45 से उनसठ साल के बीच के वैसे लोग जो गंभीर बीमारियों से ग्रसित हैं, जिन्होंने पहले दिन कोरोना का टीका लगवाया, उन्होंने अपने अनुभव साझा किए हैं।
वैक्सीन संजीवनी बूटी है, सांसद संजय। रांची सदर अस्पताल के वैक्सीनेशन सेंटर में पहुंचकर पहले दिन सांसद संजय सेठ ने भी कोरोना का वैक्सीन लिया। बता दें, रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूरी नहीं होने के कारण अस्पताल आने के बाद उन्हें करीब आधे घंटे तक इंतजार करना पड़ा। वहीं कोविन पोर्टल में काफ़ी देर तक उनके मोबाइल नंबर को लेकर तकनीकी समस्या आई। काफ़ी प्रयास के बाद नामांकन हो सका। उन्होंने टीका लेने के बाद कहा कि वैक्सीन संजीवनी बूटी है। हनुमान जी ने संजीवनी बूटी लाकर भगवान लक्ष्मण को बचाया था। कोरोना का यह वैक्सीन देश के लिए संजीवनी है। झारखंड में ओबीसी आरक्षण बढ़ाने पर कांग्रेस। राज्य सरकार अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के आरक्षण का प्रतिशत बढ़ाने पर विचार करेगी। बता दें, संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने सदन को यह भरोसा दिलाया है। उन्होंने कहा कि इस विषय पर विचार के लिए एक कमेटी का गठन किया जाएगा। विधायक दीपिका पांडे सिंह और प्रदीप यादव ने शोरगुल के बीच कुछ देर के लिए चले सदन में ध्यान आकर्षण के माध्यम से इस विषय को उठाया था। बता दें, दीपिका पांडे सिंह ने ओबीसी को आबादी के अनुरूप आरक्षण देने का मामला उठाया। रांची एसएसपी ने पीसीआर 28 के जमादार समेत पाँच पुलिसकर्मियों को किया सस्पेंड। मवेशी लदे वाहन के चालक से रुपए लेने संबंधित वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने पीसीआर 28 में पदस्थापित एक जमादार समेत पाँच पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया है। बता दें, सभी सुखदेव नगर थाना क्षेत्र से जुड़े इलाके में गश्त करते थे। एसएसपी ने बताया कि मामले की जांच के बाद निलंबित पुलिसकर्मियों पर आगे विभागीय कार्रवाई की जाएगी। बता दें, वायरल वीडियो में सुखदेव नगर थाना क्षेत्र के रातू रोड मुख्य मार्ग पर किसी स्थान पर पीसीआर 28 के पीछे मवेशी लदा पिकअप वैन दिख रहा है। नियोजन नीति और आरक्षण के मुद्दे पर भाजपा विधायकों का विरोध। झारखंड विधानसभा में सोमवार को बजट सत्र के दौरान भाजपा विधायकों ने जमकर हंगामा किया। बता दें, जैसे ही कार्रवाई शुरू हुई, भाजपा विधायक नारेबाजी करने लगे। जोरदार हंगामे के साथ विधायक बेल तक पहुँच गए और सरकार के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। इस दौरान मुख्यमंत्री ने प्रश्नकाल का विरोध नहीं करने की अपील की। इस दौरान स्पीकर ने कार्य स्थगन प्रस्ताव को अमान्य कर दिया। बता दें, सदन में नियोजन नीति रद्द किए जाने का विरोध किया गया। विधायक अमर बाउरी ने कहा कि सरकार ने बगैर ठोस कारण के नियोजन नीति को रद्द किया है। बता दें, बाउरी के इस बयान का सत्ता पक्ष ने विरोध किया। झारखंड में सैंतीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से 22, पूर्वी सिंहभूम दो, धनबाद तीन, बोकारो दो, पश्चिमी सिंहभूम दो, देवघर एक, कोडरमा एक, गुमला एक, सिमडेगा एक, लातेहार एक, जामताड़ा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ छियासी है। वहीं एक लाख अठारह हज़ार चार सौ ग्यारह लोग स्वस्थ हुए और एक हज़ार नब्बे की मृत्यु हो गई। झारखंड में एक्टिव के चार सौ पचासी हैं। भारत में ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरसठ नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख संतावन हज़ार दो सौ पचहत्तर है।
Jharkhand andolankari विधानसभा का किया घेराव। Jharkhand andolankari मोर्चा के बैनर तले 24 जिलों से आए आंदोलनकारियों ने रांची में विधानसभा के सामने प्रदर्शन किया और Jharkhand andolankari की पहचान के लिए सरकार की नीति का विरोध कर उसे वापस लेने की मांग की। आंदोलनकारियों ने कहा कि झारखंड आंदोलन के समय सिर्फ जेल जाने वाले ही आंदोलनकारी नहीं थे, बल्कि कई ऐसे लोग थे जो आंदोलन को धार देने में जुटे हुए थे, उन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। बता दें, बीडीओ और सरकारी अधिकारियों द्वारा Jharkhand andolankari की पहचान की व्यवस्था का विरोध करते हुए मोर्चा ने चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगों पर ध्यान नहीं दिया गया तो वे सरकार को भी उखाड़ फेंकेंगे। महिला कांग्रेस ने सड़क पर मिट्टी का चूल्हा जलाकर सेकी रोटी। पेट्रोल, डीजल और घरेलू गैस की लगातार बढ़ती कीमतों का राजनीतिक विरोध इन दिनों चरम पर है। बता दें, झारखंड की राजधानी रांची में भी झारखंड प्रदेश महिला कांग्रेस कमेटी की ओर से अनोखा और अनूठा प्रदर्शन देखने को मिला। कांग्रेस की महिला नेताओं ने राजधानी के मुख्य चौराहे अल्बर्ट एक्का चौक पर लकड़ी के चूल्हे पर रोटियाँ सेक कर महँगाई के मुद्दे पर केंद्र सरकार को घेरा। काबिल बने तो कामयाबी मिलेगी, मंत्री बादल। जामताड़ा पुस्तकालय में विभिन्न प्रकार की पुस्तकें उपलब्ध रहती है, इसका लाभ गाँव के गरीब बच्चे उठाएँ। विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर अपना लक्ष्य हासिल कर समाज व जिला का नाम रोशन करें। ये बातें रविवार देर शाम कुंडहित प्रखंड के नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में पंचायत में कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने कही। वे यहाँ पुस्तकालय का उद्घाटन करने पहुँचे थे। नक्सली कमांडर के आत्मसमर्पण के बाद निशानदेही पर भारी मात्रा में हथियार बरामद। भाकपा माओवादी संगठन के जोनल कमांडर के निशानदेही पर चाईबासा पुलिस ने जंगल में छुपा हथियार बरामद किया है। बता दें, 10 लाख रुपए का इनामी भाकपा माओवादी संगठन का जोनल कमांडर जीवन कंडुलना के द्वारा रांची में आत्मसमर्पण के बाद उसकी निशानदेही पर चाईबासा पुलिस के द्वारा पोडाहाट में अपने संगठन का हथियार सोनुआ थाना अंतर्गत केडावीर टोला टेंडर कोचा के जंगल में छुपाकर रखा गया है। रिम्स के रेजिडेंट डॉक्टर काला बिला लगाकर जता रहे विरोध। रिम्स के रेजिडेंट डॉक्टर सोमवार से काला बिला लगाकर कार्य कर रहे हैं। बता दें, काला बिला लगाने का कारण सातवां वेतनमान का अब तक एरियर भुगतान नहीं होना है। रेजिडेंट डॉक्टर आगामी छह दिनों तक काला बिला लगाकर कार्य करेंगे। इस सांकेतिक विरोध का समर्थन राज्य भर के विभिन्न मेडिकल कॉलेज के जूनियर डॉक्टर और सीनियर रेजिडेंट डॉक्टर का भी समर्थन मिल रहा है। पुलिस कर्मियों और अफसरों को नहीं मिल रहा साप्ताहिक अवकाश। पुलिस मुख्यालय के आदेश के बाद भी किसी जिले में पुलिसकर्मियों और पदाधिकारियों को सप्ताह में एक दिन का अवकाश नहीं मिल रहा है। बता दें, 20 जनवरी 2021 को छुट्टी देने में आ रही समस्या को लेकर पुलिस मुख्यालय के स्तर पर सभी जिलों के एसपी और रेंज डीआईजी के साथ बैठक की गई थी, लेकिन इसके बावजूद कोई ठोस हल नहीं निकला। इस वजह से जिला के स्तर पर पुलिस मुख्यालय के निर्देश का अनुपालन नहीं हो पा रहा है। बता दें, साप्ताहिक अवकाश नहीं मिलने की पुष्टि Jharkhand Police एसोसिएशन के अध्यक्ष योगेंद्र सिंह ने की है।
झारखंड में इस बार तेईस प्रतिशत तक घट सकता है गेहूँ का उत्पादन। मौसम चक्र में परिवर्तन और बढ़ते प्रदूषण का असर न केवल लोगों के स्वास्थ्य पर सीधा असर डाल रहा है, बल्कि खेतों में पैदा हो रही फसलें भी सीधे रूप से इससे प्रभावित हो रही है। बता दें, राज्य में मौसम चक्र के परिवर्तन का असर सबसे ज़्यादा मुख्य फसल धान, गेहूँ, मक्का, अरहर, दाल, चना आदि फसल पर सीधे देखने को मिल रहा है। बता दें, वर्ष 2019 में कृषि मंत्रालय द्वारा मुरली मनोहर जोशी की अध्यक्षता में प्राकलन समिति का गठन किया गया था। समिति का काम मौसम में परिवर्तन पर अध्ययन करना था। तब इसकी रिपोर्ट संसद में पेश की गई थी। उस समय बताया गया कि वर्ष 2050 तक गेहूँ का उत्पादन 6 से 23 प्रतिशत तक कम हो सकता है। चमोली हादसा, बेटे का शव नहीं मिला तो पुतले का किया अंतिम संस्कार। उत्तराखंड जिला के चमोली के तपोवन में बीते सात फरवरी को हुए प्राकृतिक आपदा में रामगढ़ के तीन मजदूर लापता हो गए। बता दें, इन मजदूरों का 20 दिन बाद भी शव बरामद नहीं हो सका, जिसके बाद इनके परिजन वालों ने इनका पुतला बनाकर धार्मिक रीति रिवाज के साथ इनका अंतिम संस्कार किया। गढ़वा में करंट लगने से बिजली मिस्त्री की मौत। गढ़वा के डंडई पावर सब स्टेशन में कार्यरत बिजली कर्मी मनीष प्रजापति 25 वर्षीय की मौत सोमवार की सुबह करीब 10 बजे करंट लगने से हो गई। जानकारी के अनुसार मृत बिजली कर्मी डंडई निवासी बोधि नारायण प्रजापति का पुत्र है। वकीलों को भी वैक्सीन देने की तैयारी। झारखंड हाई कोर्ट के वकीलों को कोरोना वैक्सीन देने की तैयारी की जा रही है। इसके लिए high court advocate association high court और विभिन्न सरकारी एजेंसियों से संपर्क कर रहा है। एसोसिएशन के महासचिव नवीन कुमार ने बताया कि वकीलों को भी कोरोना की वैक्सीन देने की तैयारी की जा रही है। धनबाद में पहले दिन बच्चों ने खाया दाल, भात, सब्जी और अंडा। ग्यारह महीने बाद सोमवार को अंडा, फल, दाल, भात, सब्जी का आनंद आठवीं के छात्रों ने अपने दोस्तों के साथ लिया। बता दें, मध्याह्न भोजन बनते ही सभी विद्यार्थियों को हैंड वॉश व साबुन से हाथ धुलाकर मेन्यू के साथ गरम गरम खाना परोसा गया। बता दें, आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की कक्षाएँ सोमवार से शुरू हो गई है। रांची और देवघर सिविल कोर्ट में 6 मार्च तक फिजिकल सुनवाई पर रोक। रांची सिविल कोर्ट के करीब एक दर्जन अधिवक्ताओं के कोरोना संक्रमित होने के बाद 2 मार्च से सिविल कोर्ट में फिजिकल सुनवाई बंद कर दी गई है। बता दें, न्यायायुक्त ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। आदेश में कहा गया है कि 2 मार्च से 6 मार्च तक सिर्फ वर्चुअल सुनवाई होगी। सिमडेगा में जल्द बनेगा एक और एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम। झारखंड के खेल निदेशक जीशान कमर ने सोमवार को सिमडेगा में आगामी 10 मार्च से आयोजित होने वाली national hockey sub junior championship की तैयारी का जायजा लिया। तैयारी से वे संतुष्ट नजर आए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि सिमडेगा में जल्द ही एक और एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम का निर्माण शुरू होगा।
लोहरदगा उपायुक्त लोहरदगा उपायुक्त दिलीप कुमार टोपो की अध्यक्षता में कोविड टीकाकरण 2.0 को लेकर आवश्यक बैठक आयोजित हुई। बैठक में उपायुक्त द्वारा निर्देश दिया गया कि आज से 60 वर्ष के नागरिक को वैक्सीन की सुविधा उपलब्ध हो गई है, इसलिए वैसे नागरिक जो अपनी उम्र दिनांक एक एक दो हज़ार बाईस तक 60 वर्ष तक पूरी कर रहे हो, उनका टीकाकरण अवश्य किया जाए। विपक्ष बेरोजगार हो गया है, सरकार व्यस्त है, Hemant soren. झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant soren ने सोमवार को एक बार फिर विपक्ष पर निशाना साधा। बता दें, विधानसभा की कार्यवाही समाप्त होने के बाद संवाददाताओं से बातचीत में उन्होंने कहा कि विपक्ष बेरोजगार हो गया है, इसी बेचैनी में वह हतोत्साहित है। विपक्ष को अपनी इस स्थिति का कारण भी पता होगा। विपक्ष पर पलटवार करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्यपाल का अभिभाषण झूठा का पुलिंदा कैसे है, यह विपक्ष के साथियों को बताना चाहिए। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.